दोस्तों, क्या आप जानते हैं आपका जन्म का महीना आपके पर्सनालिटी के बारे में बहुत कुछ बता सकता है, या मैं कहूं कि बहुत कुछ प्रिडिक्ट कर सकता है। तो क्या आप मेरा यकीन करोगे? वैसे आज तक हमें यही पता था कि पर्सनालिटी तो एस्ट्रोलॉजी से प्रिडिक्ट की जा सकती है, लेकिन आज इस वीडियो में हम आपको आपके birth month के हिसाब से पर्सनालिटी के ट्रेट्स बताएंगे, जिससे आप अपनी और दूसरों की पर्सनालिटी को समझ पाओगे। तो जानने के लिए वीडियो में एंड तक बने रहना। And without further ado let's get started. साल के फर्स्ट मंथ जनवरी में पैदा होने वाले लोग बहुत ही डिटरमिन्ड ड्रीमर होते हैं। जनवरी में जन्म लेने वाले लोग कभी भी बड़े गोल्स को सेट करने से और उन्हें अचीव करने के लिए किसी भी तरह की मेहनत से पीछे नहीं हटते। जनवरी में पैदा होने वाले लोग अपने रिस्पॉन्सिबिलिटी को हमेशा पूरा करते हैं और इनके अंदर जन्म से ही लीडर्स वाली सारी क्वालिटीज होती है। और तो और जनवरी में पैदा होने वाले लोगों को एक्टर बनने के सबसे ज्यादा चांसेस होते हैं। जैसे कि हमने पहले कहा कि ये लोग अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटीज की बहुत रिस्पेक्ट करते हैं, इसीलिए ये लोग बहुत अच्छे एथलीट्स भी होते हैं। के डिसिप्लिन के वजह से ही बाकी के लोग भी इन्हें बहुत एडमायर करते हैं और यही एक वजह है कि जनवरी बॉर्न लोगों को the determined dreamer कहा जाता है। अब बात करते हैं साल के दूसरे महीने यानी फरवरी की। दोस्तों, फरवरी में पैदा होने वाले लोगों को अक्सर क्रिएटिव थिंकर कहा जाता है। इन लोगों की इमेजिनेशन बहुत स्ट्रांग होती है और ये लोग बहुत ही आर्टिस्टिक नेचर वाले होते हैं। फरवरी में जन्म लेने वाले लोग बहुत ही ज्यादा खुले विचारों वाले होते हैं, जिन्हें नई नई चीजों का एक्सपीरियंस लेना बहुत पसंद होता है। फरवरी में पैदा होने वाले लोगों को regular nine to five job करना अच्छा नहीं लगता, बल्कि इन्हें अपनी जिंदगी फ्लेक्सिबल अच्छी लगती है। इस महीने में पैदा होने वाले लोगों के कंपैशनेट नेचर की वजह से इनके बहुत सारे दोस्त होते हैं। मार्च में पैदा होने वाले लोगों को अक्सर अपने करिश्मा और अच्छी कम्युनिकेशन स्किल्स की वजह से जाना जाता है। मार्च में पैदा होने वाले लोगों को वर्ड से खेलना और हर सिचुएशन में सही वर्ड्स को चूज करना बहुत अच्छे से आता है। मार्च में जन्म लेने वाले लोग सोशल लाइफ को बहुत एंजॉय करते हैं, इसीलिए इस मंथ में पैदा होने वाले लोगों को सोशल बटरफ्लाई भी कहा जाता है। दूसरे लोग अक्सर मार्च में पैदा होने वाले लोगों की करिश्मेटिक पर्सनालिटी की तरफ खींचे चले जाते हैं। साल का चौथा महीना अप्रैल होता है और इस महीने में पैदा होने वाले लोग बहुत ही ज्यादा इनोवेटिव नेचर के होते हैं। अप्रैल में जन्म लेने वाले लोग कभी भी किसी सपोर्ट को नहीं ढूंढते, बल्कि वो हर काम को अकेले करने की हिम्मत और जज्बा रखते हैं। इस महीने में पैदा होने वाले लोग अक्सर मुश्किल से मुश्किल और नामुमकिन लगने वाली चीजों को भी करके दिखाते हैं और यही वजह है कि अप्रैल में जन्म लेने वाले लोगों को the independent innovator भी कहा जाता है। इसके अलावा दोस्तों, अप्रैल बॉर्न लोग किसी भी सिचुएशन में डिसअपॉइंट नहीं होते और हर चीज की ब्राइट साइड पर फोकस करते हैं। इस तरह का नेचर उन्हें बहुत ही ज्यादा ऑप्टिमिस्टिक बनाता है। और तो और दोस्तों, अप्रैल मंथ में पैदा होने वाले लोगों की सबसे खास बात यही है कि ये लोग हर काम में बहुत अच्छे होते हैं। इनका डिटर्मिनेशन और कॉन्फिडेंस इन्हें सक्सेस की तरफ ले जाता है। दो हज़ार चार में हुई एक स्टडी के मुताबिक मई महीने में पैदा होने वाले लोग अपने आप को बहुत ही ज्यादा लकी मानते हैं और इस महीने में जन्म लेने वाले लोगों का नेचर बहुत ही रॉयल होता है। अगर आप हिस्ट्री को देखोगे तो आपको पता चलेगा कि बहुत से राजा और रानियों का जन्म मई महीने में हुआ था, जैसे कि क्वीन विक्टोरिया, उनका भी जन्म बारह मई अठारह सौ उन्नीस में हुआ था। मई बॉर्न लोगों को सोशलाइजिंग बहुत पसंद होती है। बाकी के लोग मई महीने में पैदा होने वाले लोगों पर बहुत ही जल्दी ट्रस्ट कर लेते हैं, क्योंकि ये लोग बहुत ही ज्यादा लॉयल होते हैं। इसके अलावा मई महीने में पैदा होने वाले लोग अपनी लाइफ में स्टेबिलिटी और सिक्योरिटी को बहुत अहमियत देते हैं। लेकिन दोस्तों कभी कभी कुछ चीजों को लेकर मई महीने में जन्म लेने वाले लोग बहुत जिद्दी हो जाते हैं। बट आफ्टर ऑल दोस्तों ये जिद भी उन्हें डिटरमिन्ड ही बनाती है, जिससे वो अल्टीमेटली खुद को ही मोटिवेट करते हैं और एक रिलायबल रॉक की तरह बन जाते हैं। दोस्तों जून महीने में पैदा होने वाले बच्चों के कुछ ट्रेट्स मार्च में पैदा होने वाले बच्चों से मिलते हैं। जैसे मार्च में पैदा होने वाले लोगों की तरह जून में पैदा होने वाले लोगों का भी कम्युनिकेशन बहुत ज्यादा अच्छा होता है। जून में जन्म लेने वाले लोग अक्सर अपने वर्ड्स को इस तरह से चूज करते हैं जिससे वो दूसरों के सामने एक, एक नेचुरल एंटरटेनर की तरह उभर के आते हैं। जो भी लोग इनके साथ बैठे हुए होते हैं वो बहुत ही ज्यादा कंफर्टेबल महसूस करते हैं। जून में पैदा होने वाले लोगों के अंदर बहुत ही क्यूरियोसिटी होती है, इसीलिए ये अक्सर नई चीजों को ट्राई करते रहते हैं और अलग अलग तरह के एक्सपीरियंसेस को गेन करते रहते हैं। इसके अलावा जैसे हमने पहले कहा कि मार्च और जून में पैदा होने वाले लोगों के ट्रेट्स मिलते हैं, यही वजह है कि जून वाले लोग भी मार्च वाले लोगों की तरह सोशल बटरफ्लाई होते हैं। और फिजिकल ट्रेट की बात करें तो जून में जन्म लेने वाले बच्चों की हाइट काफी अच्छी होती है। अगर आपका बर्थडे भी जुलाई में आता है तो आप भी एक डेफिनेटली बहुत ज्यादा केयरिंग इंसान होंगे। दोस्तों स्टडीज के मुताबिक जुलाई में जन्म लेने वाले लोग बहुत ही ज्यादा काइंड और केयरिंग होते हैं। उन्हें लोगों के साथ बहुत ही डीप एम्पैथी होती है, इसीलिए ये अपने आसपास वाले लोगों को हर तरह की सिचुएशन में सपोर्ट करने के लिए हमेशा तैयार होते हैं। इनकी ये इमोशनल इंटेलिजेंस उन्हें लोगों से कनेक्ट करने में बहुत मदद करती है। इसके अलावा दोस्तों आपके जन्म के वक्त का मौसम आपकी पर्सनालिटी को बिल्ड करने में एक बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। और जैसे कि आप जानते हैं कि जुलाई के महीने में सबसे ज्यादा गर्मी होती है, इसलिए जुलाई महीने में पैदा होने वाले लोगों के अंदर बहुत ही ज्यादा सहन शक्ति होती है और ये लोग अपने इमोशंस को बहुत ही आसानी से कंट्रोल कर लेते हैं। और तो और दोस्तों जुलाई बॉर्न लोग ज्यादातर लेफ्ट हैंडेड होते हैं। अगस्त में जन्म लेने वाले लोगों के अंदर बहुत ही ज्यादा अच्छी लीडरशिप क्वालिटीज होती है। ये लोग खुद को बहुत ही ज्यादा अच्छे से प्रेजेंट करते हैं और इनके अंदर एक नेचुरल कॉन्फिडेंस होता है जिससे दूसरे लोग बहुत ही जल्दी इन्फ्लुएंस हो जाते हैं। और तो और दोस्तों अगस्त बॉर्न लोग कभी भी किसी भी तरह की नई रिस्पॉन्सिबिलिटी को लेने से पीछे नहीं हटते। इसके अलावा अगस्त में जन्म लेने वाले लोग बहुत ही ज्यादा ऑर्गेनाइज्ड होते हैं, जिन्हें अपना हर काम सही ढंग से और सही वक्त पर करना पसंद होता है। और यही वजह है कि ये लोग ज्यादा दोस्त नहीं बनाते और ये लोग काफी एडवेंचरस भी होते हैं। अगस्त में जन्म लेने वाले लोगों की सबसे खास बात यह है कि इन्हें नॉर्मल लोगों के मुकाबले में सैंडविचेस खाना बहुत ज्यादा पसंद होता है। दोस्तों सितंबर में जन्म लेने वाले लोग बहुत ही ज्यादा लॉजिकल होते हैं। ये लोग इमेजिनेशन से ज्यादा प्रैक्टिकल चीजों को इंपॉर्टेंस देते हैं। सितंबर में पैदा होने वाले लोग प्रैक्टिकल सोचते हैं और हर मुश्किल से मुश्किल प्रॉब्लम को सॉल्व करने का डिटर्मिनेशन रखते हैं। ये लोग बहुत ही ज्यादा डिटेल ओरिएंटेड होते हैं, इसीलिए सितंबर में जन्म लेने वाले लोग अक्सर एकेडमिक और प्रोफेशनल लाइफ में बहुत आगे होते हैं। इसके अलावा दोस्तों सितंबर में जन्म लेने वाले लोगों की एवरेज एज दूसरे मंथ्स में पैदा हुए लोगों से ज्यादा होती है। दोस्तों अक्टूबर में जन्म लेने वाले लोग बहुत ही ज्यादा रोमांटिक होते हैं और इनके पास बहुत ही अच्छी डिप्लोमेटिक स्किल्स होती है, जिसके मदद से ये लोग अक्सर दूसरों के रिलेशनशिप में आई हुई प्रॉब्लम्स को दूर करने की कोशिश करते हैं। इसीलिए इन्हें the diplomatic peace maker कहा जाता है। दरअसल अक्टूबर में पैदा होने वाले लोगों की डिप्लोमेटिक स्किल की वजह से ये एक नेचुरल मीडिएटर बन जाते हैं। और तो और अक्टूबर बॉर्न लोग अपनी साफ सोच और जस्टिस के लिए जाने जाते हैं। इसके अलावा दोस्तों अक्टूबर में जन्म लेने वाले लोगों की पर्सनालिटी बहुत स्ट्रांग होती है और जैसे मैंने पहले कहा, ये लोग काफी रोमांटिक होते हैं, इसीलिए ये लोग काफी अच्छे पार्टी होस्ट भी होते हैं। दोस्तों, अगर आपका बर्थडे नवंबर में आता है तो आपको ये बात जानकर बहुत ही खुशी होगी कि नवंबर बॉर्न लोगों को सबसे ज्यादा खूबसूरत माना जाता है और इन लोगों की फिटनेस भी काफी अच्छी होती है। इसके अलावा दोस्तों, नवंबर में जन्म लेने वाले लोगों को बहुत ही पैशनेट एक्सप्लोरर कहा जाता है। इन लोगों के अंदर दुनिया के बारे में जानने की बहुत क्यूरियोसिटी होती है और तो और नवंबर में पैदा होने वाले लोग अपनी पसंद की किसी भी टॉपिक के बारे में जानने के लिए अपना पूरा वक्त लगाने से बिल्कुल पीछे नहीं हटते। ये लोग न्यू ट्रूथ्स को रिवील करने और नई चीजों को डिस्कवर करने में लगे रहते हैं। दिसंबर साल का सबसे आखिरी महीना होता है, लेकिन इस महीने में पैदा होने वाले लोग असल में सबसे आगे होते हैं। ये लोग बहुत ही ज्यादा ऑप्टिमिस्टिक होते हैं, जो अपने साथ साथ दूसरों की खुशियों का भी ध्यान रखते हैं। ये लोग खुशियां बांटने में भरोसा करते हैं। इसके अलावा दोस्तों, दिसंबर बॉर्न लोगों को दूसरों से बात करना बहुत पसंद होता है और यही वजह है कि सब लोग इन्हें बहुत ज्यादा पसंद करते हैं और इनसे दोस्ती करना भी चाहते हैं। तो दोस्तों, हमने आपको सारे मंथ्स और उससे रिलेटेड पर्सनालिटीज के बारे में बताया है। इनमें से किसी ना किसी मंथ में आपका बर्थडे जरूर आता होगा। तो आपका बर्थडे क्या है और आपके personality traits क्या है, हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताइए। सो हाँ जी guys, that was it for today's video. Channel को SUBSCRIBE करके वीडियो को लाइक जरूर कर देना एंड अभी आपकी स्क्रीन पे जो वीडियो पॉप कर रहा है प्लीज उस पर क्लिक करो। मैं मिलता हूं आपसे अगले वीडियो में। Until next time, peace out.